Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे रेलगाड़ी संबंधित प्रश्न और ट्रिक यहाँ पर लिखी हुई है, सारी लंबाइयाँ बटे में रहेगा समय, और समय भी किस में होना चाहिए, सेकंड में। गुना कर देंगे अठारह बट्टे पाँच से और इसको पूरे को रख देंगे चाल के बराबर। देखिए दोस्तों, मैं आपको क्लियरली बता दूं, ये वीडियो मैं पहले भी एक बार बना चुका हूं, अभी फिर से बना रहा हूं। फिर से बनाने का मेरा कारण ये है कि इस प्रश्न की, इस ट्रिक की इम्पोर्टेंस कितनी है, जो बच्चे इसको नहीं देख पाए हैं उनको दिखाने के लिए बना रहा हूं मैं, और जो बच्चे पहले देख चुके हैं उनका रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि ट्रिक बहुत ही लाजवाब है। इसी ट्रिक से सभी प्रश्न बनेंगे रेलगाड़ी संबंधी। ठीक है, क्लियर है? तो ट्रिक यहाँ पर याद कर लीजिए क्या है, सारी लंबाइयाँ, प्रश्न में जितनी भी लंबाइयाँ दी जाएं वो लिख ली हैं। समय को चेंज करके सेकंड में लिख लीजिए अगर सेकंड में नहीं दे रखा है तो, ठीक है। और देखिए यहाँ पर अठारह बट्टे पाँच है, मैं आपको क्लियरली कर दूं, अठारह बट्टे पाँच से गुना हम तब करेंगे जब यूनिट हमारी अलग अलग होगी। अगर सेम यूनिट है तो अठारह बट्टे पाँच से गुना नहीं करना, क्लियर। पूरे को चाल के बराबर रख देना है, ठीक है, बात क्लियर है। आप प्रश्न देखेंगे तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को पार करने में 10 सेकंड का समय लेती है, रेलगाड़ी की चाल क्या है? जो जो मैंने आपको ट्रिक बताई उस ट्रिक को मैं एक बार और लिख देता हूं, ठीक है। सारी लंबाइयां, सारी लंबाइयां, ठीक है, बटे में रहेगा समय, और समय भी किस सेकंड में, समय भी कैसा, सेकंड में, ठीक है। गुना करेंगे हम अठारह बट्टे पाँच से और इस पूरे को रख देंगे चाल के बराबर, यही ट्रिक था। अब देखिए लंबाई कितनी है, 120 मीटर की लंबाई है, तो मैं यहाँ पर 120 रख दूंगा। समय मेरा कैसा है, 10 सेकेंड, पहले से ही सेकेंड में है, चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैं देखूंगा कि यहाँ पर अठारह बट्टे पाँच से हमें कोई मतलब होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हमें यूनिट चेंज नहीं करनी। जब हमारा समय सेकंड में है, आंसर मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है, दूरी मीटर में है, तो चेंज कुछ भी नहीं करना। अगर ऐसा होता कि दूरी किलोमीटर में होती, ठीक है, या फिर हमसे जो पूछता वो किलोमीटर पर घंटे में पूछता, तो हम चेंज करते अठारह बटे पाँच से गुना करके, लेकिन चेंज इसमें हमें कुछ भी नहीं करना, ठीक है। तो जीरो से जीरो कट गया तो बचा क्या आपके पास बारह, बारह मीटर पर सेकेंड आपकी चाल हो जाएगी, बारह मीटर पर सेकेंड, जो कि पहले ऑप्शन में दे रखा है।
उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। मैं पहले ही बता चुका हूं, इस वीडियो को मैं फिर से इसीलिए बना रहा हूं क्योंकि जो बच्चे नहीं देख पाए हैं, इस ट्रिक को नहीं जान पाए हैं, जान लीजिए सभी प्रश्न इसी ट्रिक से लग जाएंगे। क्लियर है, ध्यान रखिएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक रेलगाड़ी 36 किलोमीटर पर घंटे की चाल से चलती है, यह तीन मिनट में कितने मीटर चलेगी? कितने मीटर चलेगी भाई तीन मिनट में? अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं, यहाँ पर है किलोमीटर और यहाँ पर है मीटर, अलग-अलग यूनिट है, तो इस बार तो आपको चेंज करना होगा। मालूम हो गया ना, समझ में आ गया ना क्यों करते हैं। तो मैं फॉर्मूला यहाँ पर फिर से लिख, जो ट्रिक थी मेरी मैं उसे एक बार यहाँ पर फिर से लिख देता हूँ, ठीक है। सारी लंबाइयाँ, ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए एक एक बात, सारी लंबाइयाँ, समय रहेगा सेकंड में, ठीक है, समय सेकंड में, समय सेकंड में अठारह बट्टे पाँच से गुना कर देना है। अगर यूनिट आपकी अलग अलग है तो चाल के बराबर रख दीजिए, ठीक है, चाल के बराबर। लंबाई कितनी है भाई, लंबाई तो हमें निकालनी है कितने मीटर चलेगी, तो लंबाई हमको x मान लेते हैं, ठीक है, लंबाई हमें नहीं पता कितनी है, x मान ली। समय सेकंड में होना चाहिए, क्लियर है इतना, समय किस में होना चाहिए, सेकंड में। समय यहाँ पर हमारा कितना दे रखा है, तीन मिनट का। कितने का समय, तीन मिनट का। भाई एक मिनट में साठ सेकंड होती हैं तो तीन मिनट में कितनी सेकंड हो जाएंगी, एक सौ अस्सी सेकंड। तो समय भी हमने चेंज कर लिया, एक सौ अस्सी सेकंड हो गया। गुना करेंगे अठारह बट्टे पाँच से, क्योंकि यहाँ किलोमीटर यहाँ मीटर अलग अलग यूनिट है, ठीक है। अठारह बट्टे पाँच से गुना करेंगे, बराबर रख देंगे चाल के, ठीक है। कटा लीजिए बस, आपके प्रश्न का यहाँ पर आंसर आ गया, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर आपने एक चीज ध्यान नोटिस की होगी कि चाल तो हमें दे रखी है भाई, चाल तो हमें दे रखी है कितनी की है, छत्तीस किलोमीटर पर घंटा की। तो चाल हमें जब दे रखी है तो चाल की जगह पे चाल लिख लेंगे, चाल हमारी छत्तीस की है तो मैंने यहाँ पर चाल लिख ली, ठीक है। अब कटा लीजिए बस, मैं यहाँ पर कटाऊंगा, अठारह से छत्तीस कटेगा दो बार में, ठीक है। अठारह से छत्तीस कितना कट गया, दो बार में कट गया, खत्म बात। अब देखिए अठारह से छत्तीस दो बार में कट गया, पाँच का मल्टीप्लाई दो से हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्लियर है इतना, दस हो गया। अब देखिए यहां पर बचा क्या आपके पास, x के बटे में एक सौ अस्सी, ठीक है, x के बटे में एक सौ अस्सी बराबर दस। मैं इधर लिख लेता हूं, x के बटे में एक सौ अस्सी बराबर दस। अब दस के बटे में कुछ भी नहीं है तो आप एक मान सकते हैं, कैंची का गुना हो जाएगा, एक का मल्टीप्लाई x से x ही रहेगा और एक सौ अस्सी का मल्टीप्लाई दस से तो ये अठारह सौ रहेगा। तो x का मान कितना निकल के आया, अठारह सौ। और x हमारा क्या था, लंबाई हमने मानी थी जो निकालनी थी। तो हमारी जो रेलगाड़ी है वो कितने मीटर चलेगी ये पूछ रहा था भैया, तो अठारह सौ मीटर चलेगी। अठारह सौ मीटर कहाँ दे रखा, पहले ऑप्शन में।
बात सभी को क्लियर है, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को प्रश्न में बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक रेलगाड़ी 125 मीटर लंबी है, ठीक है। यदि RAILWAY लाइन के किनारे लगे किसी पेड़ को यह रेलगाड़ी 30 सेकंड में पार कर जाती है तो रेलगाड़ी की चाल क्या है? भाई बहुत अच्छा प्रश्न है। मैंने आपसे क्या कहा है प्रश्न में, आप सबसे पहले लिख लीजिए जितनी लंबाइयां हों उन सभी को। तो कितनी लंबाई हमारे पास भाई, 125 मीटर की लंबाई है। फॉर्मूला लिखने की अब कोई ज़रूरत नहीं है। बट्टे में लिखते हैं समय, समय किस में होना चाहिए, सेकंड में, तो समय हमारा पहले से सेकंड में यहाँ पर 30, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मीटर है, यहाँ पर सेकंड है, तो यहाँ पर तो यूनिट आपकी समान है, अलग अलग कुछ भी नहीं है। लेकिन जब आप ऑप्शन में देखेंगे तो किलोमीटर में आंसर पूछ रहा है, किलोमीटर में पूछ रहा है, तो इसका मतलब इनको चेंज करना होगा भाई, मीटर से किलोमीटर में जाना होगा, चेंज करना होगा तो अठारह बट्टे पाँच से गुना करेंगे, ठीक है। चाल निकल के आ जाएगी आपकी। क्या चाल है, चाल के बराबर रख देंगे, चाल को मैंने एक्स मान लिया। फॉर्मूले में ही तो होता है, बराबर चाल के रख देते हैं, जो मैंने ट्रिक बताई बराबर चाल होता है। अब चाल निकालना है तो चाल की जगह मैंने एक्स मान लिया, मतलब एक्स का मान निकालना है, बस कटा लीजिए, आपकी प्रश्न का आंसर आ गया, ठीक है। देखिए इसे मैं कटाऊंगा, यहाँ पर पाँच से कटाएंगे, पाँच से कटेगा पाँच दूनी का दस, दो बचेगा पच्चीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस बार में ये कट गया, ठीक है। पाँच से और पाँच से कट गया छः बार में, ठीक है। अब देखिए छः से अठारह कट जाएगा तीन बार में, और पाँच से पच्चीस कट जाएगा पाँच बार में, पाँच त्रिक का पंद्रह, पाँच त्रिक का पंद्रह, एक्स का मान कितना निकल के आ गया, एक्स का मान निकल के आ गया आपका पंद्रह, ठीक है। तो रेलगाड़ी की चाल क्या है, पंद्रह kilometre per hour, पंद्रह किलोमीटर पर आवर रेलगाड़ी की चाल है। बी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। क्लियर है सभी को प्रश्न। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, उस पुल की लंबाई ज्ञात कीजिए जिसे 130 मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर पर घंटे की चाल से 30 सेकंड में पार कर लेती है। उस पुल की लंबाई ज्ञात कीजिए। पुल की लंबाई हमें नहीं पता कितनी है तो हम उसे एक्स मान लेते हैं। पुल की लंबाई को मैंने एक्स मान लिया और मेरे पास दूसरी लंबाई कितनी है, 130 मीटर की है, तो मैं इसको जोड़ लूंगा, क्योंकि फॉर्मूले में क्या था, जितनी लंबाइयां हो सारी लंबाइयों को लिख लीजिए ऊपर, ठीक है। बट्टे में समय लिखेंगे, समय सेकंड में होना चाहिए, तो समय पहले से सेकंड में यहाँ पर 30, ठीक है। यहाँ मीटर, यहाँ किलोमीटर, इसका मतलब चेंज करना है, अठारह बट्टे पाँच से गुना करना है और बराबर किसके रख देंगे, चाल के रख देंगे। चाल मान लो, चाल की जगह पर एक्स मान लीजिए चाहे, ठीक है। कटा लीजिए, आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा। बस इतनी ही कैलकुलेशन है, ठीक है, बस इतनी कैलकुलेशन। देखिए दो से मैं से कटाऊंगा पंद्रह बार में और दो से में से कटाऊंगा नौ बार में हो जाएगा।
क्लियर है, नौ बार में हो गया। अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया, इस प्रश्न में मैंने ध्यान दिया तो पुल की लंबाई ज्ञात करनी थी और चाल तो मुझे दे रखी है, चाल मुझे दे रखी है पैंतालीस, तो मैं चाल की जगह पे पैंतालीस लिखूंगा। भाई मुझसे थोड़ी सी गलती हो गई है, मैंने यहाँ पर चाल लिखनी थी क्योंकि चाल दे रखी है, मैंने सोचा चाल निकालनी है, ठीक है, तो मुझसे गलती हो गई है। चाल मुझे जब देखा दे रखी है तो मैंने चाल को यहाँ लिख लिया, ठीक है। अब देखिए पाँच है, पैंतालीस है, अब देखिए यहाँ पर पंद्रह है। अब मैं यहाँ पर इसको कटाऊंगा सीधा सीधा, ठीक है। तो देखिए नौ पच्चीस पैंतालीस कट जाएगा क्योंकि बराबर में है तो नौ पच्चीस पैंतालीस कट गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हो गया। अब हमारे पास क्या है, पाँच है, पाँच है, तो पाँच का मतलब पाँच से करूँगा ये पच्चीस हो जाएगा। पाँच का मतलब पाँच से करने पर ये पच्चीस हो गया। अब मेरे पास है क्या, एक्स प्लस एक सौ तीस बटे में पंद्रह बराबर कितना, पच्चीस है, इसके बटे में हम एक मान लेंगे, क्लियर। इसके बटे में एक मान लेंगे, एक मान लेंगे तो क्या कैंची का गुना हो जाएगा, एक कमल पे एक्स इससे हो जाएगा तो एक्स प्लस एक सौ तीस ही रहेगा ये, ठीक है। और पंद्रह कमल पे पच्चीस से होगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह पच्चीस पिचहत्तर, पंद्रह पच्चीस पिचहत्तर का पाँच, कैरी का सात, पंद्रह दूनी तीस, तीस में सात जोड़ देंगे सैंतीस, तीन सौ पिचहत्तर आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर x बराबर तीन सौ पिचहत्तर, ये प्लस का एक सौ तीस इधर जाके माइनस का एक सौ तीस हो जाएगा। तीन सौ पिचहत्तर में से मैं एक सौ तीस को घटा दूंगा तो x का मान कितना बचेगा, दो सौ पैंतालीस बचेगा। X का मान कितना है, दो सौ पैंतालीस। इसका मतलब उस पुल की लंबाई कितनी है, दो सौ पैंतालीस मीटर की है। उस पुल की लंबाई को हमने x माना था तो इसका मतलब कितनी लंबाई है, दो सौ पैंतालीस मीटर। बी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही आंसर है। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक 260 मीटर लंबी रेलगाड़ी 120 मीटर लंबे पुल से 19 सेकंड में गुजर जाती है, रेलगाड़ी की गति क्या है? ठीक है, 260 मीटर लंबी रेलगाड़ी, दूसरी दूरी मेरी 120 की है, दोनों को जोड़ लूंगा, बटे में समय होना चाहिए वो भी सेकंड में, तो पहले से सेकंड में है। अब देखिए यहाँ पर मीटर और यहाँ किलोमीटर, किलोमीटर में पूछ रहा है ना, तो यूनिट अलग अलग है, अलग अलग है तो गुना करेंगे अठारह बट्टे पाँच से, ठीक है, बराबर रख देंगे चाल। चाल यहाँ पर पूछ रहा है गति क्या होगी, ठीक है, इस बार चाल पूछ रहा है, पिछले प्रश्न में दे रखी थी लेकिन मैंने फिर भी गलती से चाल लिख दिया था, बाद में मैंने ध्यान दे दिया। अब यहाँ पर चाल पूछ रहा है तो मैंने चाल लिख दिया, ठीक है, कैलकुलेशन करनी है बस, आंसर आ जाएगा, इसमें कुछ भी नहीं है। दो सौ साठ प्लस एक सौ बीस कितना हो जाएगा, तीन सौ अस्सी बटे में उन्नीस गुने का अठारह बटे पाँच, ठीक है, बराबर चाल है, चाल की जगह मैं एक्स ले लूँ, उन्नीस दूने का अड़तीस कटेगा और एक ही जीरो बीस हो गया, क्लियर।
पाँच चौके बीस कटेगा, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। अठारह का मल्टीप्लाई चार से करेंगे बहत्तर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। एक्स का मान आ गया बहत्तर, एक्स का मान कितना बहत्तर आ गया, अठारह चौक बहत्तर, सब कुछ कट गया, अठारह गुना चार होगा बहत्तर, एक्स का मान बहत्तर आ गया, बहत्तर दे रखा बी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो गया। क्लियर सभी को प्रश्न? वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दीजिए। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।